हेलो एव्रिवान कैसे हैं आप सब उमीद करती हूं आप सब लोग ठीक और सेहत मन्द होंगे तो आज मैं आपके लिए लाई हूं चाई के वक्त छोटी मोटी भूग लगती है तो आप इस आलू फ्राय को करके चाई के साथ आप इसमें गर्म गर्म इंजॉय कर सकते हैं आप किस तरह से बनाना है देख लेते हैं तो चलिए तो पहले यहां पर मैंने आप छील लिया हूं है चार आलू लिया है इस आलू चीप्स के लिए हमें बड़ाई-बड़ाई साइज के आलू चाहिए तो यह देखिए तो यहां पर एक पति ले में थोड़ा-सा पानी और आलू चीप्स बनाते हम उखत तो इसके अंदर हम छील लेना ही लेखिए ससे हम चोड़ यहाद महें स्कातव हैं अगर आप नेचे भój सफे चारेक्गि पानी नहीं रहना साथ है है तो इस कपड़े से हम के सारह आलू निका लेता है और कि इसे कपड़ के अंदर से रखने अर यसे पोच लोंगé दीए और यह पर मैंने कि आर्टा लिया हुआ है एक कटोरी जितना देखिए और इसमें थबा सा कि दिकका है मिक्स कर लेते हैं तो इसे साइट में रख लेती हूँ और अभी जो चकी है रोटी बेलते हैं हम वो लेती हूँ और उसके ऊपर एक छलनी से एक चम्मच चावल काटा डाल कर चारो तरफ पहला लेते हैं उपर से देखिए और जो आलू को एक एक रखना है और इसके ऊपर से और चलनी से मैं चारो तरफ चावल का आठा देती हूं चारो तरफ से और इसके ऊपर और एक आलू ऐसा करके हम सारा एक स्टीक में डाल दूँगे रोल करके तो इसके उपर भी थोड़ा सा आटा डाल देते हैं, चावल वाला और हातों से आलू को पकड़ कर हमें से रोल बना लेते हैं और एक तूतिपिक डाल देती हूँ इसके बीच में, देखिए इस तरह से ही सारे आलू को मैंने रोल बना कर स्टिक में डाल दिया है थोड़ा सा टाइम लगता है लेकिन खाने में प्रिस्पी और मज़ेदार भी बनता है तो देखिए मैंने सारे आलू को रोल बना लिया है इस तरह से और तेल गरम पूरा मैंने कर लिया है तो यहां पर देखिए तेल पूरा घरम होना चाहिए लो आच में हम इसे नहीं तलेंगे फूल आच में हम इसे पकाएंगे तो सारे आलू को डाल देती हूँ तेल के अंदर और हमें इसे फूल आँच में ही पकाना है तो इसे देखिए बीच बीच में हम थोड़ा थोड़ा चला लेते हैं चारो तरब से अच्छी तरह से क्रिस्पी गोल्डन हो जाएगा यह आलो तो इसे दूसरी तरब भी कर लेते हैं बारिस की मौसर में तो हर कोई पकोड़े खाने को बहुत ही मन ही होता है हर किसी को तो इस तरह से आप बच्चों के टिफिन में भी आप इसे आलो रोल को दे सकते हैं यह थोड़ा सा गोल्डेन हो चुका है तो अब इस इसे मैं निकाल लेते हैं एक प्लेट में और बाकी जो बच्चा हुआ है उसे भी में तैल में फृाई कर लेती हूं इसे भी हम अच्छी तरह से चला लेते हैं बीज-बीज में चला लेते हैं तो यह देखिए, यह भी थोड़ा सा पक चुका है, थोड़ा सा कलर और आजाने के बाद हम इसे भी निकाल शावर देखिए हम इसे भी निकाल लेते हैं प्लेट में घरमा गरब अब श्थीक को नहीं शोरढें तो फिर भी चलेगा तो यहां पर देखिए मैं सारे श्टीक को निकाल लेती हूँ हाथो से और एक कटोरी में सारे अलू रोल को डाल देती हूँ और उपर से थोड़ी सी नम्मक, थोड़ी सी लाल मिर्च पाउडर और कस्तोरी मिर्थी उपर से थोड़ा सा ही डालना है आप चाहें तो धन्या के पत्ते भी डाल सकते हैं तो इसे देखिए mix कर लेते हैं और गर्मा गर्म आप इसे enjoy कर सकते हैं तो यह देखिए हमारे आलो चेप्स तयार हो चुके हैं अगर आपको पसंद आए तो यह recipe प्रीज में चेनल को subscribe, like, share जरूर कीजिए बाई